Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। ये राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय जो है उसका क्वेश्चन पेपर है, हिंदी अनुवाद का पेपर हुआ है, ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर था। पचहत्तर क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव टाइप के पूछे गए थे इस यूनिवर्सिटी में और इसी प्रकार से हर एक सब्जेक्ट का पेपर होगा। पचहत्तर क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव टाइप के आएंगे इस विश्वविद्यालय में। तो आपको बता दूं कि इसके, इसको लेकर के मैंने model paper ऑलरेडी बना दिया है हर एक सब्जेक्ट का, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा। आप देखेंगे इसमें जो Chapter-1 हमने पढ़ाया था और जो model paper मैंने बताया था आपको, वहाँ से लगभग बहुत सारे प्रश्न आए हुए हैं। आप यहाँ पर देखेंगे तो आज इसी पेपर को मैं सॉल्व करवाने का प्रयास करूँगा, डिस्कशन करूँगा कि कौन-कौन से पेपर पूछे गए थे और उसके आंसर क्या हो सकते हैं। ठीक है, बा 4th semester का ये है, यानी कि 4th semester का क्वेश्चन पेपर है ये, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर बा 2nd year चतुर्थ सेमेस्टर का यह क्वेश्चन पेपर है हिंदी का, और हिंदी में खास करके हिंदी अनुवाद का जो पेपर है आपका वही है। 2022-23 की परीक्षाओं को लेकर के, यहाँ मतलब 2023 की परीक्षा हुई है हिंदी अनुवाद की, तो बहुत जल्दी सबसे पहले पेपर यही करवा रहा है। 4th semester का क्वेश्चन पेपर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, डेढ़ घंटे का समय दिया गया था, तो हो सकता है आपकी परीक्षा में अगर ऑब्जेक्टिव पूछा जाए तो इस क्वेश्चन पेपर से बहुत सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में आ, आ, आ सकने की संभावना है, इसीलिए मैंने सोचा कि इस प्रश्न पत्र को सॉल्व करवा दिया जाए। ठीक है, यहाँ पर आपको दिया गया है कि प्रश्न पुस्तिका में पचहत्तर प्रश्न है, परीक्षार्थी को किन्हीं पचास प्रश्नों को ही एक प्रकार से दी गई ओ एम आर उत्तर मतलब कि उत्तर पत्रक पर ही हल करना है। यानी पचहत्तर प्रश्न आपको दिया तो गया है, लेकिन उनमें से केवल कितने प्रश्न करने थे आपको, केवल पचास प्रश्न करने थे। अगर परीक्षार्थी द्वारा पचास से अधिक प्रश्नों को हल करने की स्थिति में प्रथम पचास उत्तरों को ही मूल्यांकित किया जाएगा और सभी प्रश्नों के अंक समान हैं, यानी कि सभी प्रश्नों के नंबर एकदम से बराबर हैं। अगर आप पचहत्तर से मतलब पचास से ज़्यादा प्रश्नों को कर देते हैं तो शुरुआत से लेकर के यानी एक से लेकर के और पचास तक के जितने प्रश्न आपके होंगे उसी में से सही और गलत का मूल्यांकन हो जाएगा। बाकी पच्चीस लास्ट के जो आप चाहे सही करें चाहे गलत, तो उसको नहीं मूल्यांकित होगा। तो इसलिए ध्यान रखिएगा कि पचहत्तर क्वेश्चन से ही आपको मतलब पचहत्तर में से केवल पचास प्रश्न ही करने हैं, पच्चीस प्रश्न को पच्चीस प्रश्नों को आपको छोड़ देना है। ठीक है, सबसे बढ़िया काम ये है यूनिवर्सिटी कर रही कि आपको बहुत अच्छा एक प्रकार से पच्चीस प्रश्न जो आपको नहीं आ रहे हैं सबसे पहले उनको छांट करके अलग कर दीजिए, उसको करना ही नहीं है, हमको छूना ही नहीं है। और बाकी पचास प्रश्नों को आप धड़ल्ले से करें तो भाई पच्चीस प्रश्न तो सभी को लगभग बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिनको नहीं आ रहे होंगे, और पचास क्वेश्चंस में लगभग आप लगभग पचहत्तर में से पचास तो लगभग अधिकतर विश्व मतलब अधिकतर छात्र छात्राओं को आ रहे होंगे, और बड़े ही आसानी से आपका पेपर हो गया होगा। ठीक है, जो प्रश्न आपके कठिन थे उनको आप छोड़ दीजिए और जो आपके सरल थे उनको कर देते। चले, पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि निम्न में से किसने रामचरितमानस का अनुवाद अंग्रेजी में किया है। तो अंग्रेजी में यहाँ पर जो अनुवाद किया है खास करके यहाँ पर चार नाम दिए गए हैं। ठीक है, मैंने इसको गूगल पर भी सर्च किया, लेकिन इसको लेकर के एक प्रकार से एक ही नाम आता है, ग्रोसे महोदय। उन्होंने किया था अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में।
खास करके अंग्रेजी में अनुवाद श्री रामचरितमानस का तुलसीदास जी ने जो लिखा है। एशियाटिक सोसाइटी के जर्नल हैं ग्रोसे, इन्होंने किया था अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में रामचरितमानस का अंग्रेजी में अनुवाद, तो यहाँ पर दिया नहीं है, तो हो सकता है ये एक प्रकार से कॉम्प्लीमेंट्री क्वेश्चन हो, यानी कि कुछ ऐसे प्रश्न आपको दिए जाते हैं जिससे आप पूरे के पूरे नंबर ना ला पाएँ, यानी कि सौ में से सौ नंबर ना पा जाएँ, ठीक है। इसीलिए खास करके ये दिया जाता है ताकि आप जो है संपूर्ण मतलब पूरा नंबर मतलब सौ में से या जो भी पूर्णांक होता है पूरा पूर्णांक आप ना पाएँ, ऐसे क्वेश्चन इसलिए दिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है रा, राजभाषा आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो राजभाषा आयोग की स्थापना आपकी हुई थी 1955 में। ऑप्शन नंबर ए दिया है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन्होंने ए लगाया होगा दूसरे का उनको बिल्कुल नंबर मिलेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, प्रश्न आपका पूछा गया था, बहुत ही सरल प्रश्न पत्र था, बस हिंदी और अंग्रेजी में पर्यायवाची पूछा गया था, मतलब मीनिंग अगर आपको अंग्रेजी हिंदी दोनों भाषाओं की पता थी तो बड़े आसानी से पेपर आपका हो जाता। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, एकेडमी के लिए सही प्रयुक्त शब्द क्या है? अब ये प्रश्न तो बहुत ही सरल प्रश्न है। अब इसमें अगर ये कहो कि भाई कोई कि सर जी आपने इस प्रश्न को नहीं पूछा था, तो मैंने कुछ जो है आपको बताया था कि भाई ये ये प्रश्न आपके आ सकते हैं, मतलब मीनिंग में, तो केवल वही प्रश्न मीनिंग में नहीं, मीनिंग में तमाम सारे प्रश्न आपके आ सकते हैं। एक दिन मैं आप कहिएगा तो मैं मीनिंग वाला पूरा मैं सेक्शन करवा दूंगा, उसको उसका चैप्टर मैंने पूरा पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो एकेडमी के लिए सभी जानते कि भाई एकेडमी को अकादमी कहा जाता है, तो ये तो एकदम से वैसे आपको नंबर मिल गया, ठीक है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर था। तो इस प्रकार से आप थोड़ा सा ऐसे अगर देखेंगे तो बहुत सारे प्रश्न इसमें ऐसे मिलेंगे, ठीक है। तो आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा, अगला प्रश्न यहाँ पर देखेंगे, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, एसडीएम का सही हिंदी पर्यायवाची शब्द क्या है? एसडीएम, ठीक है, बताएं एसडीएम को क्या बोला जाता है भैया? तो एसडीएम को क्या बोला जाता है? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका है उप जिलाधिकारी, यानी एक होता है डीएम और डीएम से नीचे होता है एसडीएम, ठीक है। तो जैसे आप देखते हैं प्रधानमंत्री एक होता है उप प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री, ठीक है। तो इस प्रकार से उप जो होते हैं थोड़ा छोटे होते हैं, तो एक होता है डीएम, एक होता है एसडीएम। तो एसडीएम को उप जिलाधिकारी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर है, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका उप प्रभागीय मजिस्ट्रेट भी कहा जाता है उप जिलाधिकारी को, ये बात भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, पांचवा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पांचवा प्रश्न है कि बैलेंस के लिए सही शब्द प्रयुक्त है, मतलब कि सही प्रयुक्त शब्द कौन सा इनमें से? बैलेंस को शेष बोलेंगे या सूचना या सलाह या अग्रिम। तो बैलेंस को क्या बोलते हैं? शेष, बैलेंस बचा लो, बैलेंस माने शेष बचा लो, यानी जो कुछ खर्च हुआ उसके बाद में जो बचता है वही को होता कहा जाता है बैलेंस, यानी जो बचत होता है शेष। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, ये भी सभी को लगभग पता होगा। तो ऑप्शन नंबर इसका ये बहुत ही अच्छे तरीके से आप नंबर पाएंगे, ये मान करके चलो। अगला क्वेश्चन आपसे देखेंगे, पूछा गया था छठा नंबर क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न है कि सीडीओ यानी कि चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर, चीफ माने होता है मुख्य, डेवलपमेंट माने होता है विकास, ऑफिसर माने होता है अधिकारी। तो आप देखें इसमें ऐसा कौन सा दिया हुआ है, चीफ माने मुख्य विकास अधिकारी, मुख्य विकास अधिकारी, ऑप्शन नंबर डी दिया है, करेक्ट आंसर आपका हो गया। तो ऐसे ही प्रश्न आपसे पूछा गया था, बहुत ही सरल पेपर था, कुछ प्रश्न कठिन थे तो आपको 25 प्रश्न करना ही नहीं है तो फिर कोई मतलब ही नहीं कठिन वाले का, कठिन वाला सब छोड़ दो। अगला प्रश्न आप देखते हैं, सातवां नंबर प्रश्न आपका आ चुका है। प्रश्न आ चुका है, विजिलेंस ऑफिसर का हिंदी पर्याय क्या है, बताएं। विजिलेंस शब्द, विजिलेंस शब्द को हिंदी में क्या बोलते हैं, उसको सतर्कता अधिकारी बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, सतर्कता अधिकारी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। ये शब्द आपको शायद नया लग रहा हो, ठीक है, आपने शायद इसको ना पढ़ा हो, तो ये विजिलेंस ऑफिसर शब्द याद रख लीजिएगा। सतर्क, सतर्कता मतलब कि सतर्कता अधिकारी इसका मतलब होता है हिंदी में, तो इसको एकदम से आप याद, याद कर लीजिएगा, आपकी परीक्षा में हो सकता है अगर ऑब्जेक्टिव प्रश्न हो आएगा तो ये पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, जनरल मैनेजर का हिंदी पर्याय क्या है। इसको तो सभी लोग जानते हैं, जनरल मैनेजर को क्या बोलते हैं, महाप्रबंधक बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट था आठवें का, ठीक है, D option is right answer. जिसने क्वेश्चन पेपर भेजा उसके लगभग प्रश्न आपके मतलब उसके सही ही उसने उत्तर मतलब प्रश्न किया हुआ है, ठीक है, लगभग सही उत्तर किया हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं कि भाई सारा उसका सही ही है, लेकिन, अ, मतलब जितना भी, अ, अधिकतर प्रश्न मैं देख रहा हूँ उसका सही जा रहा है। आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। नौवां नंबर प्रश्न आपकी परीक्षा में दिया गया था। प्रश्न क्या है, एनुअल एग्जामिनेशन। देखें अब ये तो आप सभी लोगों को पता होगा, क्योंकि इससे पहले एनुअल एग्जामिनेशन होता था, अब सेमेस्टर परीक्षाएं होती हैं, सेमेस्टर एग्जाम्स। तो एनुअल माने होता है वार्षिक, एग्जामिनेशन माने तो होता है परीक्षा, तो वार्षिक परीक्षा आपको दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी आपको वैसे नंबर मिल गया, मतलब बहुत ही सरल प्रश्न था, आपको कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं थी, बस आपको टिक ही लगाना था। बहुत ही जल्दी आप अपने प्रश्न पत्र को हल कर पाए होंगे। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपका है दसवां नंबर प्रश्न देखेंगे, हिंदी शब्द सागर के प्रधान संपादक कौन थे? देखिए हिंदी शब्द सागर के प्रधान संपादक कौन थे भाई? तो हिंदी शब्द सागर के प्रधान संपादक कौन थे? तो वो थे Shyam Sundar Das. Option number D में दिए हैं करेक्ट आंसर है। बहुत बढ़िया प्रश्न था ये और पूछा गया था, ये प्रश्न हो सकता है कुछ लोगों को पता था, कुछ लोगों को नहीं पता है, लेकिन ये प्रश्न आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपका था ग्यारहवां नंबर प्रश्न देखेंगे, भाषा है, भाषा क्या है? मैंने आपको बताया था भाषा जो होती है वो क्या होती है, वो अर्जित संपत्ति होती है। भाषा जन्मजात नहीं प्राप्त होती है, ना पराई संपत्ति होती है, भाषा को अर्जित किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा, ये भी आपका करेक्ट आंसर हो गया, ए ऑप्शन, ठीक है। और जिन्होंने ए लगाया होगा उनको बिल्कुल नंबर मिलेगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखिएगा। प्रश्न आपका आ चुका है, अंधों में काना राजा लोकोक्ति का अनुवाद है। अंधों में काना राजा लोकोक्ति को अंग्रेजी में क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे आप फिगर एमंग जो है साइफर, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जिन्होंने ए लगाया उनको नंबर मिलेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, प्रश्न आपसे पूछा गया था भाई कि ऊँट के मुंह में जीरा मुहावरे का अंग्रेजी अनुवाद क्या है? तो ऊँट के मुंह में जीरा, देखिए to keep in the dark ये नहीं होगा, मतलब अंधेरे में रखना इसका मतलब होता है। यूनियन इज स्ट्रेंथ का मतलब होता है एकता में बल है, ठीक है। और a drop in the ocean यानी समुद्र के लिए एक बूंद, तो ऐसा इसका मतलब निकलता है। इसका मतलब सीधा ऊंट के मुंह में जीरा है, क्योंकि जीरा बहुत मतलब कि छोटा होता है और ऊंट बहुत ही बड़ा होता है, तो ये क्या हो गया, ऊंट के मुंह में जीरा जिस प्रकार से होता है उसी प्रकार से एक समुद्र में एक बूंद की भांति होता है, ठीक है। तो इसीलिए ये एक प्रकार से मुहावरे का, ये अनुवाद का एक प्रकार से अर्थ हुआ। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर था, जिन्होंने लगाया होगा सी उनको नंबर मिलेगा। और यहाँ पर माइट इज राइट का मतलब होता है टिट फॉर, मतलब माइट का मतलब, माइट इज राइट का मतलब क्या हो, क्या होता है, माइट इज राइट, ठीक है, जैसे को तैसा, इस प्रकार से। तो आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, चौदहवां नंबर प्रश्न है, अनुवादक का गुण है, बताएं। कुशल भाषा ज्ञानी होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। निष्ठावान भी होना चाहिए अनुवादक, शैली का समुचित ज्ञान भी उसके पास होना चाहिए अनुवादक के पास। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, उपयुक्त तो सभी चीज़ें होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, आप सभी लोग मिला लीजिएगा अपने प्रश्न पत्र को। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, ज्ञापन के लिए अंग्रेजी शब्द प्रयुक्त होता है, बताएं। ज्ञापन के लिए अंग्रेजी में जो शब्द प्रयुक्त होता है उस शब्द को क्या बोलते हैं, मेमोरेंडम। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। मेमोरेंडम जो शब्द है ये ज्ञापन को बोला जाता है अंग्रेजी में, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, सभी लोग देखिएगा। अगला प्रश्न सोलहवां नंबर प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा गया था कि जब दो भिन्न भाषा भाषी आपस में बात करते हैं तब उनके बीच अनुवाद करने वाले को हम क्या कहते हैं? तो उस अनुवाद करने वाले को हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं दुभाषिया। बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर इसका सी। आ, तो ये सी ऑप्शन बहुत एक प्रकार से करेक्ट आंसर है, जिन्होंने लगाया होगा सी उनको नंबर मिलेगा। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र मतलब कि प्रश्न ये है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लाइट ऑफ एशिया यानी कि लाइट ऑफ एशिया का हिंदी अनुवाद किस नाम से किया? तो लाइट ऑफ एशिया मतलब एशिया की ज्योति नहीं, बिल्कुल गलत आंसर ये इन महोदय का जिनका पेपर है उन्होंने लगाया है, ये गलत है। लेकिन आपको बता दूं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लाइट ऑफ एशिया का जो अनुवाद किया था वो बुद्ध चरित नाम से किया है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने बी लगाया होगा उनको नंबर मिलेगा। बुद्ध चरित्र राइट आंसर सत्रहवें का बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा तो उसका लगभग सभी लोगों ने एशिया ज्योति ही लगाया होगा, बहुत सारे बच्चे ने, बच्चों ने। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है सी डेक। प्रश्न है अठारहवां नंबर, सी डेक पुणे के द्वारा कौन सा अनुवाद सॉफ्टवेयर बनाया गया है? तो उस अनुवाद सॉफ्टवेयर का नाम है मंत्रा। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपका आ चुका है। प्रश्न क्या है आपका, उन्नीसवां नंबर प्रश्न आप देखेंगे, कमिश्नर के लिए प्रयुक्त हिंदी शब्द है। बताएं कमिश्नर के लिए हिंदी शब्द कौन सा प्रयुक्त है भाई? तो कमिश्नर को बोला, क्या बोला जाता है? आयुक्त बोला जाता है। ऑप्शन नंबर इसका, बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आयुक्त कहा जाता है कमिश्नर को हिंदी में, ठीक है। क्या बोलते हैं? आयुक्त बोलते हैं। आपने शायद ना सुना हो, लेकिन आयुक्त इज राइट आंसर, इसका बी आंसर आपका करेक्ट था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, अनुवाद विज्ञान किसकी रचना है? तो अनुवाद विज्ञान किसकी रचना है भैया? बिल्कुल ठीक है, इसमें लगा जो करेक्ट आंसर है बिल्कुल ठीक है, C option is right answer. Doctor Bholanath Tiwari की रचना है अनुवाद विज्ञान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, अगला प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है अभी? अगला प्रश्न है पारिभाषिक शब्दावली की विशेषता है। बताएं पारिभाषिक शब्दावली की क्या विशेषता है? तो पारिभाषिक शब्दावली की क्या विशेषता है भाई? पारिभाषिक शब्द का अर्थ सुनिर्धारित होता है। बिल्कुल सुनिर्धारित इसलिए होता है क्योंकि पारिभाषिक शब्द जो होते हैं वो ऑलरेडी पहले से दूसरी भाषा में, अनुवादिक शब्द कैसे होते हैं, विधि के हो गए अनुवादिक शब्द या फिर अन्य किसी क्षेत्र से हो जाते हैं, तो उस क्षेत्र में उसकी परिभाषा ऑलरेडी दी हुई होती है, ठीक है, उसका अर्थ ऑलरेडी फिक्स होता है कि भाई इसका ये अर्थ होता है। तो मेरे हिसाब से इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, अगर सामान्य व्यवहार विषय में अभिव्यक्ति के लिए प्रयुक्त होता पारिभाषिक शब्द तो वो ऐसे आम शब्द हो जाता, लेकिन पारिभाषिक शब्द की कुछ अपनी सीमा होती है। वो एक प्रकार से कुछ एक ऐसा शब्द होता है जिसकी परिभाषा दी जाती है, पहले से उसका अर्थ सुनिश्चित होता है विभिन्न क्षेत्रों में, तो अलग-अलग क्षेत्रों की पारिभाषिक शब्दावलियाँ होती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न को जानते हैं। तो इसका 21 नंबर का ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, 22 नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है। प्रश्न है कि भारतीय अनुवाद परिषद कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय अनुवाद परिषद जो स्थित है आपकी, वो स्थित है भाई कहाँ पर? न्यू दिल्ली में, यानी नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने डी लगाया होगा उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, ट्रेजेडी के लिए प्रयुक्त त्रासदी शब्द का निर्माण किस प्रकार किया गया? अच्छा, अभी आगे एक प्रश्न आपको मिलेगा कि ट्रेजेडी को हिंदी में क्या बोलते हैं, तो त्रासदी बोलते हैं। यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ये प्रश्न आपका प्रश्न में ही उत्तर छुपा हुआ है, इसीलिए कहा जाता है कि पहले पेपर पढ़ा जाता है। तो ट्रेजेडी के लिए प्रयुक्त त्रासदी शब्द का निर्माण किस प्रकार किया, मतलब कि किस प्रकार किया गया है भाई? तो विदेशी भाषा से यथावत ग्रहण किया गया है। ट्रेजेडी शब्द से उसी का एक प्रकार से त्रासदी कर दिया गया उसका, तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, 24 नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है, कस्टडी के लिए प्रयुक्त हिंदी शब्द कौन सा है? कस्टडी के लिए कौन सा हिंदी शब्द प्रयुक्त करते हैं भाई? तो उसके लिए अभिरक्षा शब्द का प्रयोग होता है कस्टडी के लिए। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन सभी प्रश्नों को याद करते हुए चलेंगे, आपकी परीक्षा के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। आप किसी भी विश्वविद्यालय से हैं और चाहे ऑब्जेक्टिव परीक्षा हो चाहे लिखित हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण है ये। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप देखिएगा, 25 नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, सभी लोग देखेंगे। प्रश्न है आपका, प्रश्न क्या है, डिमोशन के लिए प्रयुक्त होने वाला हिंदी परिभाषित शब्द क्या है? देखिए डिमोशन, प्रमोशन मतलब होता है पदोन्नति, ठीक है। और डिमोशन का मतलब होता है पद अवनति, यानी पद में गिरावट होना, ठीक है। आप एसओ थे, आपको दरोगा बना दिया जाए तो क्या हो गया, पद अवनति हो गया, यानी डिमोशन हो गया। प्रमोशन, आप दरोगा थे आपको एसओ बना दिया जाए, आप सिपाही थे आप डायरेक्ट जो है दरोगा बन जाए, ठीक है, इस प्रकार से। तो डिमोशन का मतलब होता है पदोन्नति, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, 26 नंबर प्रश्न है, अनुवाद सैद्धांतिकी के अंतर्गत समतुल्यता के सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले सर्वप्रथम विद्वान थे। बताएं सभी लोग फटाफट से इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जेसी केटफोर्ड, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, 27 नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, अनुवाद के संशोधन के लिए प्रयोग किया जाने वाला हिंदी शब्द कौन सा है। तो अनुवाद के संशोधन के लिए प्रयुक्त जो हिंदी शब्द है वो है पुनरीक्षण, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन्होंने बी लगाया होगा 27 का उनको नंबर मिलेगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न आपका है कि कार्यालयीय अनुवाद के संबंधित, मतलब कि कार्यालयीय अनुवाद से संबंधित कौन सा कथन सही है इनमें से। तो कार्यालयीय अनुवाद से संबंधित जो कथन है इनमें से कौन सा सही है भाई। तो प्रश्न कह रहा है कि प्राप्त सामग्री अभिधा प्रधान होती है, प्राप्त सामग्री लक्षणा प्रधान होती है, या प्राप्त सामग्री व्यंजना प्रधान होती है, या फिर उपरोक्त सभी चीज़ें होती हैं। तो कार्यालय अनुवाद में संबंधित कौन सा कथन सही है इनमें से। देखिए ये तीन शक्तियाँ होती हैं, शब्द शक्ति, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। अभिधा जैसे को मतलब कि एक प्रकार से जैसा लिखा हुआ है वैसा सीधा अर्थ होता है। तो कार्यालय अनुवाद में खास करके जो लिखा होता है कार्यालय अनुवाद में उसी का डायरेक्ट अनुवाद होता है, उसमें इफ बट या फिर इधर उधर का कोई बनावटी या सजावटी चीज़ नहीं होती है। मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर ए इसका ज़्यादा बेटर है, लेकिन हो सकता है कि कभी-कभी उसमें रचनात्मक चीज़ें भी करी जाती है अनुवाद में, कार्यालय अनुवाद में भी, लेकिन ऑफिशियल वर्क में मेरे हिसाब से जो चीज़ें इंग्लिश में होती हैं उसी भाव से उसी चीज़ों को हिंदी में या हिंदी की उसी भाव को अंग्रेजी में व्यक्त किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए होना चाहिए, ठीक है। बाकी देखते हैं यूनिवर्सिटी क्या डिसाइड करते, तो ए ऑप्शन मेरे हिसाब से आप मान लीजिएगा ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 29 नंबर प्रश्न आप देखिएगा। प्रश्न आपका है, निम्न में से किसने गोल्ड स्मिथ के द ट्रेवलर का श्रांत पथिक नाम से पद्य में अनुवाद किया? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। 29 नंबर प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो किसने किया है भाई? द ट्रेवलर का गोल्ड स्मिथ की रचना है, उसका श्रांत पथिक नाम से पद्य में अनुवाद किसने किया है? श्रीधर पाठक ने किया है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है कि अनुवाद एक प्रकार से दो संस्कृतियों के बीच सांस्कृतिक सेतु का कार्य महत्व का मतलब कि सांस्कृतिक सेतु का महत्व कार्य करता है, उक्त कथन किस विद्वान का है? देखिए भोलानाथ तिवारी जी की दूसरी परिभाषा है प्रोफेसर। अब देखिए इनमें देवेंद्र शर्मा जी की भी दूसरी परिभाषा, ये परिभाषा नहीं है। अब प्रोफेसर जी गोपीनाथन मेरे हिसाब से हिंदी के प्रोफेसर तो रहे हैं ये, लेकिन इन्होंने शायद अनुवाद के बारे में कार्य किया है नहीं किया, इस मामले में मैं एक प्रकार से क्लियर नहीं हूँ, लेकिन डॉक्टर रघुवीर एकदम से पता है कि भाई अनुवाद के क्षेत्र में इन्होंने अच्छा कार्य किया है, तो हो सकता है इन्होंने ही किया हो। और मेरे हिसाब से नब्बे परसेंट करेक्ट आंसर आपका इसका कौन सा होगा, नब्बे परसेंट करेक्ट आंसर होगा आपका doctor Raghubir is right answer. तो आप सी ऑप्शन की तरफ ज़्यादा जाइएगा और सी या बी में से, तो बी दस परसेंट मैं देता हूँ और सी को मैं लगभग जो है नब्बे परसेंट देता हूँ। तो आप देखेंगे बाकी मतलब इसका यही करेक्ट आंसर था, ठीक है। और जिन्होंने किया होगा मेरे हिसाब से लगभग अधिकतर छात्रों ने इसको नहीं ही किया होगा, लेकिन फिर भी जिन्होंने किया है उनके लिए सी ऑप्शन अगर किया होगा तो लगभग आपके नब्बे परसेंट चांसेस है कि आपको मिल जाए, जहाँ तक मैं श्योर हूँ नब्बे परसेंट तक, ठीक है। और बाकी दस परसेंट का मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप देखिएगा, लक्ष्य भाषा के लिए अंग्रेजी में प्रयोग किया जाने वाला शब्द कौन सा है? तो लक्ष्य भाषा और स्रोत भाषा दोनों के बारे में मैंने विस्तार से आपको समझाया था। लक्ष्य भाषा का मतलब होता है जिस भाषा में आपको अनुवाद करना है, स्रोत भाषा का मतलब होता है जिस भाषा से अनुवाद करना है, ठीक है। तो लक्ष्य भाषा को क्या बोलते हैं? टारगेट भाषा। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर था, बिल्कुल सही है जिसने लगाया हुआ है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, बत्तीस नंबर प्रश्न था कि लिप्यांतरण का अंग्रेजी शब्द क्या है? अरे बड़ा सरल था यार, इसको तो छोड़ दिया। लिप्यांतरण का, लिपियांतरण, लिपि माने होता है जो लिखी, एक प्रकार से मैंने बताया था लिपियांतरण, लिपि जैसे कि ये लिखा हुआ है आपका ट्रांसलेशन, तो ट्रांसलेशन को ही बोलते हैं लिपियांतरण, अनुवाद को ही। देखिए ट्रांसलेशन को ये देखिए ट्रांसलेशन इस प्रकार से लिखा हुआ है, टी आर ए इस प्रकार से। यहाँ पर इसको क्या लिख देते हैं, इसको क्या लिख देते हैं, ये मान लेते हैं हम इसको लिख दिया ट्रांस इस प्रकार से, इसको ट्रा हम यहाँ पर ऐसे लिखेंगे ट्रांस, ठीक है, और यहाँ पर ट्रांस ऐसे लिखा गया। तो देखिए दोनों में अंतर हो गया ना, तो ये होता है लिपि अंतरण, इसी को बोलते हैं अनुवाद। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, अनुवाद की उत्पत्ति का संबंध किस धातु से है? चैप्टर नंबर वन में मैंने पूरा विस्तार से पूरा धातु और प्रत्यय और उपसर्ग तीनों को प्लस करके कैटेगराइज कर दिया था। तो वाक नहीं, वद धातु से बना हुआ है, जो अनुवाद शब्द है ये वद धातु से उसकी उत्पत्ति हुई है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। चौंतीस नंबर प्रश्न है, प्रश्न है कि जिस भाषा से अनुवाद किया जाता है वह भाषा क्या कहलाती है? तो जिस भाषा से अनुवाद किया जाता है वह भाषा कहलाती है स्रोत भाषा, ठीक है, क्या कहलाती है? स्रोत भाषा। और जिस भाषा में अनुवाद किया जाता है वो कहलाती है लक्ष्य भाषा, ये ध्यान रखेंगे। ओके, तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर था। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न, पैंतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, अनुवाद करने वाले व्यक्ति को हम क्या कहते हैं? तो अनुवाद करने वाले व्यक्ति को हम बोलते हैं अनुवादक। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर था। बहुत ही सरल प्रश्न था, आसानी से हो जाता, सभी बच्चे इसका सही आंसर दिए होंगे। एक बार जितने भी लोग अगर भाई मेरा मेहनत पसंद आती है, मेरी मेहनत पसंद आती है और लगातार आप लोगों के लिए मैं मेहनत करता हूं और तुरंत आपके लिए मैं ये हाजिर हूं, जो है इसका वो लेकर के क्या बोलते हैं सॉल्व पेपर लेकर के, तो आप सभी लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और एक प्रकार से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, ठीक है।
अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि अनुवाद के लिए आवश्यक है कि उसे क्या किया जाए। अनुवाद के लिए आवश्यक है कि उसे क्या किया जाए भाई, उसे स्रोत भाषा का ज्ञान होना चाहिए, बिल्कुल अनुवादक के लिए ज़रूरी है। लक्ष्य भाषा का भी ज्ञान होना चाहिए, यानी जिस भाषा का अनुवाद करना है उस भाषा में भी उसको निपुणता हो और जिस भाषा में अनुवाद करना है तो उसमें भी जानकारी हो, ठीक है। विषय का समुचित ज्ञान भी होना चाहिए। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त तीनों बातें आवश्यक हैं, ठीक है। जिन्होंने डी लगाया होगा उनको करेक्ट नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, देखेंगे अगला प्रश्न क्या है, to make castle in the air का हिंदी रूप क्या है। तो इसका हिंदी रूप क्या है, इसका हिंदी रूप है हवाई किले बनाना। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, अड़तीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, अप्रूव्ड का हिंदी पर्याय क्या है। अप्रूव्ड का हिंदी पर्याय क्या है भाई, तो अप्रूव्ड का हिंदी पर्याय है अनुमोदित। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर था, जिन्होंने ए लगाया होगा उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, उनतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है, टू कीप इन डार्क का हिंदी अनुवाद क्या है। तो टू, एक प्रकार से to, to keep in dark का जो हिंदी अनुवाद है वो क्या है भाई, अंधेरे में रखना। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे सभी लोग, अगला प्रश्न आपका आ चुका है चालीस नंबर प्रश्न आप देखिएगा। प्रश्न आपका है विथड्रॉल, यानी जो विथड्रॉल आप भरते हैं, ठीक है, विड्रॉल जिसको आप बोलते हैं, तो विड्रॉल जो होता है उसका हिंदी मतलब क्या होता है, निकासी। जब आप पैसा निकालने जाते हैं तो विड्रॉल भरते हैं, ठीक है, तो उसका मतलब होता है निकासी। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा चालीस का। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, पूछा गया था आपसे इकतालीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, अकाउंट का हिंदी पर्याय क्या है। अकाउंट माने क्या होता है, खाता। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, देखेंगे बयालीस नंबर प्रश्न है, प्रश्न है कि कुछ मतलब कृपया स्वच्छ टाइप करें के लिए उपयुक्त शब्द कौन सा है। तो प्लीज़ टाइप अगेन मतलब दोबारा से लिखें, ये दोबारा से लिखना हुआ, इसका मतलब उन्हें प्लीज़ डू अगेन दोबारा से करें, ये भी नहीं है। मतलब फेयर माने होता है स्वच्छ या सुथरा साफ, तो प्लीज़ फेयर यानी स्वच्छ लिखें कृपया, तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया तिरालीस नंबर प्रश्न है, प्रश्न है कि अकाउंट ऑफिसर का हिंदी पर्याय है, बताएँ। अकाउंट, अकाउंट ऑफिसर को हिंदी में क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं लेखा अधिकारी। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था चौवालीस नंबर प्रश्न, प्रश्न है कि डिप-, डिपेंडेंट का पर्यायवाची शब्द क्या है। डिपेंडेंट माने क्या होता है, आश्रित होना। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। डिपेंडेंट माने क्या होता है, आश्रित होना। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आपसे पूछा गया था पैंतालीस नंबर प्रश्न है, एवोल्यूशन का हिंदी मतलब क्या होता है। एवोल्यूशन का मतलब होता है विकास या उद्विकास। अब इसमें उद्विकास भी नहीं दिया है ना तो विकास दिया है, तो इसमें क्या दिया हुआ है, वृद्धि। करेक्ट आंसर हो जाएगा वृद्धि इज राइट आंसर, ग्रोथ। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है भाई, सभी लोग देखेंगे। प्रश्न है छियालीस नंबर, प्रश्न क्या था, ओवर ड्यू का हिंदी रूपांतरण क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ओवरड्यू का हिंदी रूपांतरण आपका क्या होता है? अतिदेय। ऑप्शन नंबर सी में दिया है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सारे प्रश्न आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, आपकी परीक्षा में भी आ सकता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, सैंतालीस नंबर प्रश्न था कि the birds of the same feather, बताएं इसका हिंदी रूपांतरण क्या है? तो इसका हिंदी रूपांतरण क्या है भाई? इसका हिंदी रूपांतरण है एक थैली के चट्टे बट्टे होना। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, अड़तालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है, मशीन अधिकतम कितना प्रतिशत अनुवाद सही कर सकती है? लगभग नब्बे परसेंट अनुवाद जो है मशीन सही कर सकती है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, उनचास नंबर प्रश्न देखेंगे। प्रश्न है बच्चन द्वारा उमर खय्याम की, जो बच्चन जी हैं यानी मधुशाला के लेखक हैं बच्चन, और उसी मधुशाला खास करके जो लिखी गई है उमर खय्याम की रुबाइयों का अनुवाद जो है उसी के रचना से किया गया, खास करके मतलब उमर खय्याम की रुबाइयों का अनुवाद किया गया है बच्चन जी ने किया है मधुशाला में। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया पचास नंबर, अनुवाद सिद्धांत की रूपरेखा ग्रंथ के रचनाकार कौन है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। पचासवें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल option number A Suresh Kumar जो है ये अनुवाद सिद्धांत की रूपरेखा के मतलब एक ग्रंथ है अनुवाद सिद्धांत की रूपरेखा, उसके ये रचनाकार हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे इक्यावन नंबर प्रश्न है, वकालतनामा किस भाषा का शब्द है भाई? तो वकालतनामा आपका किस भाषा का है? उर्दू भाषा का शब्द है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है बावन नंबर प्रश्न, देखिए मैंने आपको बताया था ट्रेजेडी शब्द आ गया आपका। ट्रेजेडी शब्द को क्या बोलते हैं हिंदी में? त्रासदी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। मतलब बहुत दुखी की स्थिति, बहुत दुख की स्थिति, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे तिरपन नंबर प्रश्न आपका है, द्विभाषिक समाज में कितनी भाषाएं आवश्यक है? तो दो भाषाएं, option number C correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपका है चौवन नंबर प्रश्न है, एक और एक ग्यारह का अनुवाद है, फटाफट से बताएंगे। एक और एक ग्यारह का अनुवाद क्या है? यूनियन इज स्ट्रेंथ, यानी कि एक और एक मिलकर के ग्यारह बनते हैं, ठीक है। तो ये यूनियन है एक प्रकार से, यानी एकता में बल है, कहने का मतलब ये है यूनियन इज स्ट्रेंथ, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है पचपन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, दुभाषिया की भूमिका किस प्रकार के अनुवाद में सहायक होती है? तो आंसू अनुवाद में खास करके इंपॉर्टेंट होता है दुभाषिया का अनुवाद। अगला क्वेश्चन आपका है छप्पन नंबर प्रश्न है, नायडा एक व्यक्ति हैं, नायडा महोदय ने अनुवाद प्रक्रिया के कितने सोपान माने हैं? नायडा महोदय ने अनुवाद प्रक्रिया के कितने सोपान माने भैया? तो उन्होंने लगभग और लगभग तीन सोपान माने हैं, मैंने आपको बताया भी था तीनों सोपान के बारे में। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे सत्तावन नंबर प्रश्न है, समुदाय का अंग्रेजी पर्याय क्या है? तो समुदाय को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? कम्युनिटी बोलते हैं, सभी लोगों को पता होगा ये प्रश्न, तो ये भी आपका था। अगला प्रश्न, कुछ लगभग आपके बारह से पंद्रह प्रश्न ऐसे दिए जाते हैं जो कि सब बच्चों को पता होने होते हैं ऑलरेडी।
अगला प्रश्न आपका है, मतलब कि सभी को, कोई व्यक्ति ऐसा नहीं होता जिसको ना पता हो, मतलब बहुत हल्के प्रश्न होते हैं और बाकी 10 से 12 प्रश्न बहुत ही कठिन होते हैं और बाकी एवरेज होते हैं, ठीक है, पढ़ने वाले बच्चों के लिए। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सभी लोग देखेंगे, ग्लास जो है वो किस भाषा का शब्द है? तो ग्लास जो है आपका यहाँ पर किस भाषा का शब्द है भाई? ग्रीक भाषा लगा दें, ज़्यादा बेटर रहेगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, सर्टिफिकेट का हिंदी पर्यायवाची शब्द क्या है? उनसठ नंबर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सर्टिफिकेट का हिंदी पर्याय क्या है भाई? प्रमाण पत्र। सर्टिफिकेट को क्या बोलते हैं? प्रमाण पत्र, सभी को पता होना चाहिए। बिल्कुल आपका था option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है लैंड रेवेन्यू। अच्छा, इसको तो सभी लोग जानते हैं, भू राजस्व बोला जाता है लैंड रेवेन्यू को। तो तमाम सारे प्रश्न ऐसे आपसे पूछे गए थे, सरल सरल आपको कर देने थे। आप मेरे हिसाब से अगर इस प्रकार के प्रश्न पत्र में 90% नंबर ना लाए तो फिर बेकार है आपका पढ़ना। बहुत ही सरल प्रश्न था और 50 मतलब सरल इसलिए मैं कह रहा हूँ चूँकि 25 नंबर आपको नहीं, मतलब 25 क्वेश्चन आपको करने ही नहीं थे और इसी प्रकार से हर एक सब्जेक्ट में होगा। तो आपके जो सरल सरल प्रश्न हैं उनको आप छांट करके कर लीजिएगा, कठिन प्रश्नों को हाथ मत लगाइए। पहले आपको एक बार पेपर पूरा पढ़ लेना है, मैं फिर से बता रहा हूँ, पेपर को एक बार आपको पढ़ लेना है, उसके बाद में फिर पेपर हल करिएगा, ज़्यादा बेटर तरीके से आपको समझ में आएगा और एक आध प्रश्न आप अच्छे तरीके से मतलब वैसे आपको पेपर के द्वारा ही मिल जाएगा। आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, प्रश्न इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। प्रश्न है, अनुवाद के संदर्भ में समतुल्यता का सिद्धांत देने वाले प्रथम विद्वान कौन है? तो जेपी कैटफोर्ट ही है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, बासठ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, वेरर का हिंदी पर्यायवाची शब्द क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका धारक। वेरर माने क्या होता है? धारक, option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि वायुगतिकी, प्रश्न अच्छा था। प्रश्न है वायुगतिकी के लिए अंग्रेजी में कौन सा शब्द प्रयुक्त किया जाता है? तो वायुगतिकी के लिए ये जो है एरोडायनामिक्स, डायनामिक्स माने होता है गति, एरो माने होता है आपका एयर मतलब कि वायु, तो वायुगतिकी ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपका है चौवन नंबर प्रश्न पूछा गया है, सिर ए अकबर किन ग्रंथों का अनुवाद है? तो सिर एक अकबर की बात की जाए तो ये उपनिषदों का एक प्रकार से तमाम सारे उपनिषदों का अनुवाद किया गया था सिर अकबर, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। D option is right answer. चौंसठ, सॉरी, चौवन, चौंसठ नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका आ चुका है पैंसठ नंबर प्रश्न आप देखिएगा। प्रश्न है कि दारा शिकोह, ये दारा शिकोह ही लिखा है मेरे हिसाब से, दारा शिकोह ने रामचरितमानस का अनुवाद किस भाषा में किया था? तो दारा शिकोह ने फारसी भाषा में किया था, लेकिन यहाँ पर फारसी भाषा कहीं पर दिखी नहीं है, तो यहाँ पर थोड़ा सा इसको मैं कंफ्यूजन में रखता हूँ प्रश्न। ठीक है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? दारा शिकोह ही लिखा हुआ है मेरे हिसाब से।
बाकी दिख तो मुझे कम में रहा है, बाकी आप लोग देख लीजिएगा। तो अगर दारा शिकोह है तो फारसी भाषा में दारा शिकोह ने ही किया, मेरे हिसाब से दारा शिकोह ही है, और दारा शिकोह ने फारसी भाषा में अनुवाद किया है। बात ध्यान रखें, किसका किसका अनुवाद किया है भाई? रामचरितमानस का फारसी भाषा में अनुवाद दारा शिकोह ने किया है, मतलब करवाया है। तो इसका करेक्ट आंसर इसमें से दिख नहीं रहा है, तो यानी कि एक पूरक प्रश्न के रूप में इसको भी दिया गया था। अगला प्रश्न है छियासठ नंबर प्रश्न है, पार्लियामेंट का हिंदी पर्याय क्या है? अब इसको तो सभी लोग जानते हैं, पार्लियामेंट को क्या बोलते हैं? संसद बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था सड़सठ नंबर प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न पूछा गया था कि निम्न में से अनुवाद मूल्यांकन का मुख्य आयाम है। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। सड़सठ नंबर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आप डी ऑप्शन, पठनीयता, बोधगम्यता और मूल्यनिष्ठता, ये अनुवाद मूल्यांकन का प्रमुख आयाम होता है। Option number D correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था अड़सठ नंबर प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न है ऑल इंडिया रेडियो के लिए हिंदी पर्याय है। ऑल इंडिया रेडियो को बोलते हैं आकाशवाणी। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। पहले जब आप रेडियो बजाते थे बाजा, तो उसमें बोलता रहता था कि आकाशवाणी, आकाशवाणी के आप इतने सुन रहे हैं, विविध भारती, तमाम प्रकार की चीज़ें बोला जाता था उसमें। तो आकाशवाणी मतलब होता है ऑल इंडिया रेडियो। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, घासीराम कोतवाल नाटक जो है वो, वो किस भाषा में लिखा गया मूल रूप से? तो मराठी भाषा में लिखा गया वो। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था सत्तर नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, सर्कुलर का हिंदी शब्द क्या है भाई? ये भी मैंने आपको बताया हुआ था, सर्कुलर का परिपत्र बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था प्रोसेस, ये सब सभी प्रश्न आपको मैंने बताए हुए थे और बहुत सरल ही प्रश्न, ये सब प्रोसेस वगैरह तो सभी लोग जानते हैं कि भाई प्रोसेस माने प्रक्रिया होती है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन था आपका अभिज्ञान शकुंतलम का अनुवाद किसने किया है? तो अनुवाद अनुवाद जो अभिज्ञान शकुंतलम है कालिदास की रचना, उसका अनुवाद किया है राजा लक्ष्मण सिंह जी ने। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, देखिएगा प्रश्न आपका आ चुका है और लास्ट आपके प्रश्न चल रहे हैं लगभग लास्ट सीमा पे, मतलब कि अब खत्म होने वाला है वीडियो। आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य जरूर कर दीजिएगा। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार से मैं हर एक सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर आपको सॉल्व करवा दूंगा। हर विश्वविद्यालय के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाता हूं, जैसा कि आप लोग जानते हैं। तो इसी प्रकार से आप आगे बढ़ेंगे और अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई करते रहेंगे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने संयुक्त नाटक मतलब संस्कृत नाटक मुद्रा राक्षस का अनुवाद किया है? तो मुद्रा राक्षस का अनुवाद किसने किया है? भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था चौहत्तर नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, आईबीएम अनुवाद प्रबंधक का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो इसका निर्माण हुआ था भाई 1911 ईस्वी में, लेकिन चूंकि इसमें 1911 दिया नहीं तो इसको थोड़ा सस्पेंस में पूरक प्रश्नों में आप रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पचहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका है, पिवोट तंत्र का विकास किस देश में हुआ है? तो पिवोट तंत्र का जो विकास हुआ है वो जापान में हुआ है। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपने लगभग पचहत्तर प्रश्नों के बारे में जाना और पचहत्तर प्रश्नों में से लगभग तीन चार प्रश्नों के उत्तर को मैंने तीन प्रश्न लगभग आपके पूरक प्रश्न की ही श्रेणी में थे और जो है एक आध प्रश्न का आपका थोड़ा सा दूसरे तरीके से प्रश्न था, मतलब उत्तर था उसका, तो उसको अनुमानता बताया गया है। बाकी सारे प्रश्न आपके मतलब उत्तर एकदम से सही हैं। तो इस प्रकार से आप वीडियो को शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Good night, I love you. धन्यवाद।